Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरे चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे हिंदी Net JRF परीक्षा से संबंधित 2009 का प्रश्न पत्र Part 2। ठीक है, 2009 का प्रश्न पत्र करेंगे जिसमें हम करेंगे Part 2। ठीक है, मैं एक एक प्रश्न पत्र को, ठीक है, एक घंटे के वीडियो न, ना बना करके आधे आधे घंटे में डिवाइड करूंगी और उनके पार्ट्स बना दूंगी। ठीक है, जिससे कम समय में आप ज़्यादा तैयारी कर सकें। ठीक है, बोर ना हो इसीलिए। ठीक, तो दोस्तों देखते हैं 2009 Ugc Net JRF का प्रश्न पत्र का Part 2। ठीक है, ध्यान दे दोस्तों, युग्म युग्म संगत कौन से हैं? तो यहाँ पर कुछ युग्म संगत हैं। ठीक है, आंसर है सभी के प्रश्न के साथ, तो सीधे सीधे मिलान करते हुए चलेंगे। तो जरा ध्यान दें, यहाँ पर आदिकालीन रचना है, तो ध्यान दें रासो काव्य से संबंधित रचनाएं हैं। सबसे पहले ऑप्शन ए बीसल देव रासो, किसकी रचना है? नरपति नाहले की रचना है बीसल देव रासो। फिर है खुमाण रासो, किसकी रचना है? दलपति विजय की रचना है खुमाण रासो। फिर है विजयपाल रासो, किसकी रचना है? नाले सिंह भाट की रचना है विजयपाल रासो। फिर है परमाल रासो, किसकी रचना है? जागनिक की रचना है परमाल रासो। तो ध्यान रखें, बीसल देव रासो किसकी है? नरपति नाले की। ठीक है, फिर है खुमाण रासो किसकी है? दलपति विजय की। फिर विजयपाल रासो किसकी है? नाले सिंह भाट की। ठीक है, विजयपाल रासो नाले सिंह भाट। फिर है परमाल रासो किसकी है? जागनिक की रचना है परमाल रासो। ठीक है, आलेखंड के नाम से भी जानी जाती है जागनिक की रचना परमाल रासो, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है वही है युग्म संगत बताना है, तो देखते हैं उत्तर सीधे सीधे प्रश्न के साथ। तो ऑप्शन ए, ठीक है, भारत दुर्दशा। भारत दुर्दशा किसका नाटक है? तो ध्यान रहे भारतेंदु का नाटक है भारत दुर्दशा। ठीक है, आधुनिक काल की रचनाएं हैं ये, ध्यान दें। प्रायश्चित, ऑप्शन बी प्रायश्चित किसकी रचना है? तो ध्यान दें जयशंकर प्रसाद की रचना है प्रायश्चित। फिर है दशरथ नंदन, ये किसकी रचना है? तो ध्यान रहे दशरथ नंदन जगदीश चंद्र माथुर की रचना है दशरथ नंदन जगदीश चंद्र माथुर। फिर है कबीरा खड़ा बाजार में, कबीरा खड़ा बाजार में, ये रचना किसकी है? तो ध्यान रहे भीष्म साहनी जी की, भीष्म साहनी जी की रचना है। तो एक बार फिर से सुने, भारत दुर्दशा किसका नाटक है? भारतेंदु का। फिर है नाटक प्रायश्चित, किसका है? जयशंकर प्रसाद जी का। फिर है दशरथ नंदन, ये किसका नाटक है? जगदीश चंद्र माथुर जी का। ठीक, फिर है कबीरा खड़ा बाजार में, किसका नाटक है? भीष्म साहनी जी का। ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है युग्म संगत का ही। ऑप्शन ए देखें, पंक्तियां हैं तो ध्यान से सुनेंगे। कौन तुम मेरे हृदय में, कौन तुम मेरे हृदय में, ये पंक्ति किसकी है? तो ध्यान रहे महादेवी वर्मा की पंक्ति है, महादेवी वर्मा की पंक्ति है कौन तुम मेरे हृदय में। फिर है ऑप्शन बी, ना जाने नक्षत्रों से कौन, ना जाने नक्षत्रों से कौन, यह पंक्ति किसकी है? सुमित्रा नंदन पंत जी की पंक्ति है, ना जाने नक्षत्रों से कौन। फिर है पंक्ति जो घनीभूत पीड़ा थी, जो घनीभूत पीड़ा थी, यह पंक्ति किसकी है? तो ध्यान रहे जयशंकर प्रसाद की पंक्ति है। ठीक है, जो घनीभूत पीड़ा थी। फिर है ऑप्शन डी, सखी वे मुझसे कहकर जाते, सखी वे मुझसे कहकर जाते। ठीक है, ये किसकी पंक्ति है? मैथिली शरण गुप्त की पंक्ति है, साकेत से ली गई है। ठीक है, तो सखी वे मुझसे कहकर जाते, ठीक है, मैथिली शरण गुप्त। एक बार फिर से सुने सभी पंक्तियों को। ऑप्शन ए, ध्यान दे दोस्तों, कौन तुम मेरे हृदय में, किसकी पंक्ति है? महादेवी वर्मा जी की। फिर है ना जाने नक्षत्रों से कौन, किसकी पंक्ति है? सुमित्रा नंदन पंत जी की। फिर है जो घनीभूत पीड़ा थी, किसकी पंक्ति है? जयशंकर प्रसाद जी की। फिर है सखी वे मुझसे कहकर जाते, ये किसकी पंक्ति है? मैथिली शरण गुप्त जी की। याद रखेंगे दोस्तों। अगला युग्म है, ध्यान देंगे दोस्तों, कहानी है, कहानी और कहानीकार हैं, तो जरा गौर करेंगे। सबसे पहले कहानी है यही सच है, यही सच है, जिसकी लेखिका है मन्नू भंडारी। ठीक है, मन्नू भंडारी की कहानी है यही सच है। फिर है ऑप्शन बी परिंदे, परिंदे कहानी किसकी है? निर्मल वर्मा की कहानी है परिंदे। ठीक है, फिर है फूलों का कुर्ता, फूलों का कुर्ता, ठीक है, फूलों का गुच्छा होगा, ये एरर है यहाँ पर, फूलों का गुच्छा किसकी कहानी है? यशपाल की कहानी है, फूलों का गुच्छा। फिर है ऑप्शन डी जिंदगी और जोंक, जिंदगी और जोंक किसकी कहानी है? अमरकांत की कहानी है जिंदगी और जोंक। ठीक है, ध्यान रखेंगे। एक बार फिर से सुने सभी कहानियों को।
तो गौर करेंगे दोस्तों, सबसे पहले कहानी यही सच है, किसकी कहानी है? मन्नू भंडारी जी की। फिर है कहानी परिंदे, निर्मल वर्मा की कहानी है। फिर है कहानी फूलों का गुच्छा, यशपाल की कहानी है, किसकी? यशपाल की। फिर है जिंदगी और जोंक, किसकी कहानी है? अमरकांत जी की कहानी है, याद रखें अमरकांत। अगला सुमेलित प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, क्या है? कृति है और कृतिकार हैं, ठीक है, तो ध्यान देंगे। सबसे पहले ईश्वर की अध्यक्षता में ये कृति किसकी है? तो लीलाधर जगूड़ी की। लीलाधर जगूड़ी की कृति है ईश्वर की अध्यक्षता में। फिर है अबूतर कबूतर, अबूतर कबूतर ये किसकी कृति है? तो उदय प्रकाश जी की कृति है अबूतर कबूतर, याद रखेंगे। फिर है आत्महत्या के विरुद्ध, आत्महत्या के विरुद्ध ये किसकी कृति है? तो ध्यान रहे रघुवीर सहाय जी की, रघुवीर सहाय जी की कृति है आत्महत्या के विरुद्ध। फिर है जल सागर, जल सागर ये किसकी कृति है? श्रीकांत वर्मा जी की कृति है। किसकी? श्रीकांत वर्मा जी की। एक बार फिर से सुनेंगे तो जरा ध्यान दे दोस्तों, गौर करना। ईश्वर की अध्यक्षता में ये किसकी कृति है? लीलाधर जगूड़ी की। ईश्वर की अध्यक्षता में लीलाधर जगूड़ी। फिर है अबूतर कबूतर, अबूतर कबूतर ये किसकी है कृति? उदय प्रकाश जी की कृति है अबूतर कबूतर। फिर है आत्महत्या के विरुद्ध, ये किसकी कृति है? रघुवीर सहाय जी की कृति है आत्महत्या के विरुद्ध। फिर है जल सागर, जल सागर ये किसकी कृति है? तो ध्यान रहे श्रीकांत वर्मा जी की, श्रीकांत वर्मा जी की कृति है जल सागर, ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, गौर करेंगे, सही सुमेलित प्रश्न है। काव्य पंक्ति है कुछ और कुछ कवि हैं, तो देखते हैं काव्य पंक्तियां। पहले ऑप्शन ए, अति सूदो स्नेह को मार है, मार्ग है, अधि सूदो स्नेह को मार्ग है, जहां नेकु सियानपन बाक नहीं। यह पंक्ति किसकी है? घनानंद जी की पंक्ति है। क्या है? अति सूदो स्नेह को मार्ग है, ठीक, घनानंद की पंक्ति है। फिर है अब लो नसानी अब ना नसे हो, अब लो नसानी अब ना नसे हो, ये पंक्ति किसकी है? तुलसीदास जी की। तुलसीदास जी की पंक्ति है अब लो नसानी अब ना नसे हो, ठीक है। फिर है पंक्ति सट पटाती सी, सट पटाती सी ससी मुखी मुख घूंघट पर ढांकी, सट पटाती सी ससी मुखी मुख घूंघट पर ढांकी, ये किसकी पंक्ति है? तो ध्यान रहे बिहारी लाल की, कवि बिहारी लाल की पंक्ति है सट पटाती सी ससी मुखी मुख घूंघट पर ढांकी, ठीक है।
फिर है अगली पंक्ति, ध्यान दें, उद्धव मन ना भय दस बीस, उद्धव मन ना भय दस बीस, ये किसकी पंक्ति है? तो सूरदास जी की पंक्ति है, जिसमें कह रहे हैं कि उद्धव ये जो मन है ना, ये दस बीस नहीं होते, मन तो एक ही होता है। ठीक है, उद्धव मन ना भय दस बीस, ये किसकी पंक्ति है? सूरदास जी की। ठीक है, तो याद रखें, अति सूधो सने को मार्ग है, घनानंद की पंक्ति। अब लो नसानी अब ना नसे हूँ, तुलसीदास जी की पंक्ति। फिर है सटपटाती सी ससी मुखी मुख घूंघट पर ढाकी, बिहारी लाल की पंक्ति है। फिर है उद्धव मन ना भय दस बीस, तो ये पंक्ति किसकी है? सूरदास की, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, गौर करना जरा, रेखा चित्र हैं और उनके रचनाकार हैं, तो ध्यान से सुनेंगे रेखा चित्रों को और उनके रचनाकारों को, सही सुमेलन है, गौर करें। ठीक है, पद्म पराग, पद्म पराग किसका रेखा चित्र है? तो पद्म सिंह शर्मा से, कीवर्ड निकाल लें पद्म। ठीक है, पद्म पराग, पद्म सिंह, पद्म इसमें क्या है? कीवर्ड है। ठीक, तो पद्म पराग किसका रेखा चित्र है? पद्म सिंह शर्मा जी का। फिर है बोलती प्रतिमा, बोलती प्रतिमा ये किसकी है? तो श्री राम शर्मा की, श्री राम शर्मा का रेखा चित्र है बोलती प्रतिमा। ऐसे याद रखें कि श्री राम जी हैं जिनकी प्रतिमा कैसी है? बोल रही है, तो बोलती प्रतिमा किसकी? श्री राम शर्मा जी की का रेखा चित्र है बोलती प्रतिमा। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, सॉरी प्रश्न नहीं है, पिछला प्रश्न ही है। तो रेखा चित्र है माटी की मूर्तें, माटी की मूर्तें कैसी है मूर्तें? माटी की हैं। किसका है ये? तो बहुत ही प्रसिद्ध रेखा चित्र है रामवृक्ष बेनीपुरी जी का। किसका? रामवृक्ष बेनीपुरी जी का रेखा चित्र है माटी की मूर्तें। फिर है रेखाएं बोल उठी, रेखाएं बोल उठी, ये किसका रेखा चित्र है? तो ध्यान रहे देवेंद्र सत्यार्थी जी का, देवेंद्र सत्यार्थी जी का रेखा चित्र है रेखाएं बोल उठी। तो ध्यान रखें ये कुछ रेखा चित्र हैं। ठीक, इससे पहले हमने पढ़ा पद्म पराग किसका है? पद्म सिंह शर्मा जी का। ठीक है, फिर क्या था? बोलती प्रतिमा, वो किसका रेखा चित्र था? तो ध्यान रहे श्री राम शर्मा जी का। फिर है माटी की मूर्तें किसका है? रामवृक्ष बेनीपुरी जी का। फिर है रेखाएं बोल उठी किसका है? देवेंद्र सत्यार्थी जी का रेखा चित्र है। अगला प्रश्न है, सही सुमेलन है, ध्यान दें। यहाँ कुछ आत्मकथा है और उसके लेखक हैं, तो जरा ध्यान देंगे आत्मकथाओं पर। ठीक है, गौर करें। सबसे पहले अन्या से अनन्या, अन्या से अनन्या किसकी आत्मकथा है? तो ध्यान रहे प्रभा खेतान जी की, प्रभा खेतान जी की आत्मकथा है अन्या से अनन्या, ध्यान रखें प्रभा खेतान। फिर है बसेरे से दूर, बरे, बसेरे से दूर, ये किसकी आत्मकथा है? तो ध्यान रहे हरिवंश राय बच्चन जी की। ठीक है, हरिवंश राय बच्चन जी की, और इनकी आत्मकथा है क्या भूलूं क्या याद करूं। फिर है नीड का निर्माण। फिर है बस एक और है, एक और है मैं भूल रही हूँ, दस द्वार से सोपान तक, कुछ इस तरह से है। तो ये सारी आत्मकथा है हरिवंश राय बच्चन जी की। ध्यान दें यहाँ पर क्या है, बसेरे से दूर, ठीक, हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथा है। कालक्रम में भी पूछी जाती हैं इनकी आत्मकथाएं, तो याद रखेंगे, ठीक। फिर है आत्मकथा, दलित आत्मकथा जूठन, किसकी है? ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की। ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की वाल्मीकि जी की आत्मकथा है जूठन, ठीक। फिर है एक कहानी यह भी, एक कहानी यह भी किसकी आत्मकथा है? तो याद रहे मन्नू भंडारी जी की, मन्नू भंडारी जी की आत्मकथा है एक कहानी यह भी, ठीक। एक बार फिर से सुनेंगे दोस्तों, तो जरा ध्यान दें। अन्या से अनन्या किसकी आत्मकथा है? प्रभा खेतान जी की। फिर है बसेरे से दूर हरिवंश राय बच्चन जी। फिर है झूठन किसकी आत्मकथा है? ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की। फिर है एक कहानी यह भी मन्नू भंडारी की आत्मकथा है, ठीक है। अगला सही सुमेलन है, ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ कुछ पत्रिकाएं हैं और उनके संपादक हैं, ठीक है। तो ध्यान दें, सबसे पहले पत्रिका है हंस पत्रिका, जिसके संपादक हैं राजेंद्र यादव, ठीक है। और अगर शुरुआती संपादक पूछे जाएं तो प्रेमचंद, ठीक है। बाद के संपादक कौन है? राजेंद्र यादव, दोनों ही याद रखेंगे, ऑप्शन ध्यान से देखें, ठीक। तो हंस पत्रिका के संपादक हैं राजेंद्र यादव। फिर है संचेतना, संचेतना पत्रिका, जिसके संपादक हैं महीप सिंह। कौन? महीप सिंह जी, ठीक है। संचेतना पत्रिका के संपादक हैं महीप सिंह जी। फिर है आलोचना पत्रिका, आलोचना पत्रिका के संपादक हैं अरुण कमल जी। कौन? अरुण कमल जी, ध्यान रखें आलोचना पत्रिका। फिर है दोस्तों अगली पत्रिका दस्तावेज, ठीक है। दस्तावेज, दस्तावेज के संपादक हैं कौन? विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी, विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी। दोस्तों दो नाम मिलते हैं Hindi sahitya में, एक है विश्वनाथ त्रिपाठी, एक है विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी। दोनों व्यक्ति अलग अलग हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो दस्तावेज किसकी पत्रिका है? विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी की, ठीक। एक बार फिर से सुनेंगे, गौर करें। हंस पत्रिका का संपादन किसने किया? राजेंद्र यादव जी ने। संचेतना पत्रिका किसका संबंध है? महीप सिंह, महीप सिंह जी से, संचेतना पत्रिका से, ठीक है, संबंध है महीप सिंह, सिंह जी का, संपादक हैं इसके। फिर है आलोचना, आलोचना एक पत्रिका के संपादक हैं अरुण कमल जी। आ से आलोचना, आ से अरुण, ठीक है, ऐसे याद रखें, आ से आलोचना, आ से अरुण कमल, ठीक है। फिर है दस्तावेज, दस्तावेज किसकी है? तो ध्यान रखें दस्तावेज पत्रिका के संपादक हैं विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी, ध्यान रखें।
दोस्तों अगला प्रश्न है जिसमें हम देखेंगे सही सुमेलन काव्य पंक्तियों का। ठीक है, काव्य पंक्तियां हैं, जरा ध्यान देंगे और उनके कवि हैं, तो गौर करें। सबसे पहले है, सबसे पहले पंक्ति है रवि हुआ अस्त ज्योति के पत्र पर लिखा अमर। क्या है? रवि हुआ अस्त ज्योति के पत्र पर लिखा अमर। तो ये किसकी पंक्ति है? तो ये ध्यान रहे कवि निराला की। ठीक है, रवि हुआ अस्त ज्योति के पत्र पर लिखा अमर। ठीक है, कवि निराला जी की पंक्ति है। ठीक, राम की शक्ति पूजा से ली गई पंक्ति है। फिर है सैया सैकत, सैया सैकत पर दुग्ध धवल तम तनवंगी। ठीक है, तनवंगी गंगा ग्रीष्म विकल। क्या है? सैया सैकत पर दुग्ध धवल तनवंगी गंगा ग्रीष्म विकल। ये पंक्ति किसकी है? तो ध्यान रहे सुमित्रा नंदन पंत जी की। सुमित्रा नंदन पंत जी की पंक्ति है। क्या? सैया सैकत पर दुग्ध धवल तनवंगी गंगा ग्रीष्म विकल, सुमित्रा नंदन पंत जी की पंक्ति है। फिर है सखी वे मुझसे कहकर जाते, रिपीटेड है। ठीक, सखी वे मुझसे कहकर जाते, ये किसकी पंक्ति है? तो ध्यान रहे मैथिली शरण गुप्त जी की पंक्ति है, साकेत से ली गई पंक्ति है, सखी वे मुझसे कहकर जाते, मैथिली शरण गुप्त। फिर है शशि मुख पर घूंघट डाले, शशि मुख पर घूंघट डाले, ये पंक्ति किसकी है? तो ध्यान रहे जयशंकर प्रसाद जी की पंक्ति है, शशि मुख पर घूंघट डाले। ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों। तो एक बार फिर से सुन लें। ठीक है, छायावाद युगीन है ये कवि, गौर करें। रवि हुआ अस्त ज्योति के पत्र पर लिखा अमर, कवि निराला की पंक्ति है। शैया सैकत पर दुग्ध धवल तनवंगी गंगा ग्रीष्म विकल, सुमित्रानंदन पंत जी की पंक्ति है। सखी वे मुझसे कहकर जाते, किसकी पंक्ति है? मैथिली शरण गुप्त जी की। फिर है शशि मुख पर घूंघट डाले, जयशंकर प्रसाद जी की पंक्ति है। अगला सही सुमेलन है, ध्यान दें यहाँ कुछ नाट्य कृतियां हैं दोस्तों और उनके पात्र हैं। ठीक है, नाट्य कृति हैं और उनके पात्र हैं, जरा ध्यान दें। सबसे पहले नाटक चंद्रगुप्त, जिसके पात्र हैं चाणक्य। कौन? चाणक्य। ठीक है, किसका नाटक है चंद्रगुप्त? जयशंकर प्रसाद जी का, जिसका पात्र है कौन? चाणक्य। फिर है आधे अधूरे नाटक, किसका नाटक है? मोहन राकेश का, जिसके पात्र हैं महेंद्र नाथ, महेंद्र नाथ। फिर है कोणांक, ठीक है, कोणांक, ठीक, ये इसके पात्र हैं कौन? विशु। ठीक है, जगदीश चंद्र माथुर जी का नाटक है कोर्णांक। ठीक है, एक बार देख लेना फिर भी। तो कोर्णांक के पात्र हैं विशु। कौन? विशु। फिर है अंधा युग, धर्मवीर भारती। ठीक है, अंधा युग नाटक है किसका? धर्मवीर भारती जी का, जिसके पात्र हैं कौन? अश्वत्थ थामा। अश्वत्थ थामा, ध्यान रखेंगे। एक बार फिर से सुने, गौर करेंगे दोस्तों। चंद्रगुप्त नाटक जिसके पात्र हैं चाणक्य। फिर है आधे अधूरे नाटक जिसके पात्र हैं महेंद्र नाथ जी। फिर है नाटक कोर्णाक जिसके पात्र हैं विशु। फिर है अंधा युग नाटक जिसके पात्र हैं अश्वत्थ थामा। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। और अंधा युग नाटक, इसकी पृष्ठभूमि याद रखें, महाभारत कथा है। ठीक है, महाभारत की कथा को आधार बनाकर लिखा गया नाटक है अश्वत्थ सॉरी अंधा युग। ठीक है, जिसके पात्र हैं अश्वत्थामा। अगला सही सुमेलन है, जरा गौर करें। नाटक है, क्या नाटक है और इसके नाटककार हैं, कुछ नाटक हैं और इनके नाटककार। तो सबसे पहले नाटक है कोर्ट मार्शल, जिसके रचना नाटककार हैं स्वदेश दीपक जी। ठीक है, रामचंद्र इसका पात्र है नाटक का। तो कोर्ट मार्शल किसका नाटक है? स्वदेश दीपक जी का नाटक है। ठीक, पात्रों को अगर देखना है तो दोस्तों मेरे ये Raambaan Sankalan वाले वीडियो देख लें, नाटक निबंध सभी कुछ आपको क्रम में मिल जाएगा। ठीक, तो जरा ध्यान दें, कोर्ट मार्शल, कोर्ट मार्शल के नाटककार हैं स्वदेश दीपक जी। फिर है नाटक इतिहास चक्र, इतिहास चक्र के नाटककार हैं दया प्रकाश सिन्हा। कौन? दया प्रकाश सिन्हा जी। फिर है नाटक अन्वेषक, अन्वेषक के नाटककार हैं प्रताप सहगल। ठीक है, प्रताप सहगल जी का नाटक है अन्वेषक। फिर है नाटक कबीरा खड़ा बाजार में, रिपीटेड है, किसका है? भीष्म साहनी जी का। भीष्म साहनी जी का नाटक है कबीरा खड़ा बाजार में। ठीक, एक बार फिर से सुने, गौर करेंगे दोस्तों। नाटक कोर्ट मार्शल किसका नाटक है? तो ध्यान रहे स्वदेश दीपक जी का नाटक है कोर्ट मार्शल। फिर है इतिहास चक्र नाटक, किसका है? दया प्रकाश सिन्हा जी का नाटक है इतिहास चक्र। फिर है अन्वेषक, अन्वेषक किसका नाटक है? तो ध्यान रहे प्रताप सहगल जी का नाटक है अन्वेषक। फिर है कबीरा खड़ा बाजार में, कबीरा खड़ा बाजार में ये नाटक किसका है? तो ध्यान रहे भीष्म साहनी जी का नाटक है कबीरा खड़ा बाजार में।
अगला सही सुमेलन है, यहाँ पर कुछ सिद्धांत हैं और उनके चिंतक दिए गए हैं, ठीक है। तो जरा गौर करेंगे, सिद्धांत क्या है? अनुमितिवाद, अनुमतिवाद या अनुमितिवाद, ठीक है, दोनों ही नाम मिलते हैं, तो ध्यान रहे। भट्ट शंकुक, शंकुक का सिद्धांत है, भट्ट शंकुक का सिद्धांत है अनुमतिवाद, ठीक है, ध्यान रखें भट्ट शंकुक। फिर है उत्पत्तिवाद, उत्पत्तिवाद किसका सिद्धांत है? भट्ट लोलट का, ठीक है, भट्ट लोलट का सिद्धांत है उत्पत्तिवाद। फिर है साधारणीकरण, साधारणीकरण किसका सिद्धांत है? तो भट्ट नायक का, भट्ट नायक का सिद्धांत है साधारणीकरण, ठीक है। फिर है अभिव्यक्तिवाद, अभिव्यक्तिवाद किसका सिद्धांत है? अभिनव गुप्त का, अभिनव गुप्त का सिद्धांत है अभिव्यक्तिवाद। अभी इसमें कीवर्ड है, दोनों में सेम है, तो ऐसे याद रखेंगे, ठीक। एक बार फिर से सुनेंगे दोस्तों, अनुमतिवाद किसका सिद्धांत है? भट्ट शंकुक का, ठीक है। फिर है उत्पत्तिवाद, ये किसका है? भट्ट लोलट का सिद्धांत। फिर है साधारणीकरण, ये सिद्धांत किसका है? भट्ट नायक का सिद्धांत है साधारणीकरण। फिर है अभिव्यक्तिवाद, ये किसका सिद्धांत है? तो ध्यान रहे अभिनव गुप्त का सिद्धांत है अभिव्यक्तिवाद, ठीक है। तो अनुमितिवाद या अनुमतिवाद भट्ट शंकुक, उत्पत्तिवाद भट्ट लोलट, साधारणीकरण भट्ट नायक, अभिव्यक्तिवाद अभिनव गुप्त, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों प्रश्न पत्र 2009 का Net JRF का प्रश्न पत्र यही समाप्त होता है दोनों पार्ट्स में, ठीक है। अभी एक प्रश्न पत्र 2009 का और है, इसके बाद मैं वह कराऊंगी, ठीक है, तीसरे पार्ट के रूप में। तो ध्यान रखें, ठीक है, और अच्छे से पढ़ाई करें। अगर किसी भी अगर, प्रकार की कोई समस्या है, अगर वीडियोस को कंबाइंड करके एक ही घंटे का वीडियो बनाना है तो भी मुझे बता दें, अगर आधे आधे घंटे का बनाना है तो भी बता दें, जैसी आपकी सुविधा रहेगी वैसे वीडियोस बनाए जाएंगे, ठीक है। Thanks for watching दोस्तों। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।